नमस्कार मित्रों आपके सामने छोटी सी एक कहाने लेकर के आया हूँ एक गाउ में एक गरीब रहता था गरीब के पास गाय था उसके अलावा उसके पास कुछ भी नहीं था वो गाय का ही सेवा करता था एक दिन वो गरीब बिमार पड़ गया और गाय का सेवा नहीं हो पा रहा था एक दिन की बात है रात में गाय अपने अपने भासा में कह रही थी कि यहां पर अब हमारी सेवा नहीं हो रही है हम लोग दूसरे जिगह चल जाते हैं दूसरी गाय बोली नहीं हम ऐसा नहीं उसके बाद सविरे उठी और गाई का सेवा सलगन से करने लग गई पता है मित्रों अपने अपने भासा में जितने भी पसुपक्षी हैं सब बोलते हैं गाई को कभी मारना नहीं चाहिए गाई को सेवा करना चाहिए मित्र गाई जो हैं हमारे माता हैं तो माता को कभी नहीं मारा जा सकता है तो आप लोग गाई का सेवा कीजिए और आप लोग अपना-पना धर्म पुन्य कमाईए बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी को ये कहानी कैसा लगा जरूर बताईएगा अपने दोस्त गुरुदेव को आप लोग अनुमती दीजिए फिर मिलेंगे अगले ब्रेक में जय हिंद